अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to our channel let's talk. जी हाँ, बड़ा मैच हुआ है और बड़ा टोटल बना और बड़ा टोटल डिफेंस करने के पीछे सरधड़ की बाजी लगी। जी मैं बात कर रहा हूँ, सुबह सुबह आज मैच खेला गया धर्मशाला के अंदर Australia vs New Zealand का मैच और ये धर्मशाला के अंदर लास्ट मैच खेला गया था World Cup का। तो इस वेन्यू पे न्यूजीलैंड ने पिछला मैच इंडिया से खेला जो कि इंडिया ने मैच जीत लिया था और आज फिर न्यूजीलैंड ने इसी ग्राउंड में Australia से मैच खेला जहां पे उन्होंने टॉस जीता और एक अच्छी विकेट पे Australia को बैटिंग करने की दावत दी। Australia जो कि इस World Cup में शुरू में दो मैच हारा था, बाद में उन्होंने विनिंग स्ट्रीक का आगाज़ किया था। न्यूजीलैंड वो टीम जिन्होंने अपने चार मैच जीते और इंडिया से मैच हारने के बाद जो अपना कम्बिनेशन था विनिंग का वो उनका टूटा और आज उनका Australia से मैच था। तो जब उन्होंने बैटिंग दी तो उन्होंने ट्रेविस हेड को लेकर आए और मिचेल मार्श को वन डाउन करके उन्होंने बैटिंग शुरू की। फिर क्या हुआ, ऐसी क्या चीज़ें Australia ने कर दी कि वो न्यूजीलैंड को उन्होंने पिछाड़ना शुरू कर दिया और मैच बड़ा ही दिलचस्प हुआ, लेकिन न्यूजीलैंड ने भी मैच छोड़ा नहीं।
बैक व्यूअर्स, देखें जिस तरह के World Cup में मैचेस होने चाहिए थे, थ्रिलर, एक कह लें कि क्लोज मैच गया, बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच गया। इस तरह के मैचेस World Cup में होंगे तो World Cup में एक जान आ जाएगी। एक पाकिस्तान का और साउथ अफ्रीका का मैच था और आज Australia और न्यूजीलैंड का मैच बहुत ही आउटस्टैंडिंग किस्म का गया। बिल्कुल Australia ने एक चेंज की, अपने जो ट्रेविस हेड थे उनके जो प्रीमियम ओपनर थे उनको वापस लेके आए टीम में। तो ऐसे नहीं था लग रहा कि ट्रेविस हेड ये World Cup का पहला मैच खेल रहे हैं, वो ऐसे लग रहा था जैसे उन्होंने सारे मैच खेले और इंडियन की पिचेस को वो अच्छी तरीके से जानते हैं। और आते ही उन्होंने जो फेंटी लगानी शुरू की है, मुझे तो ऐसे लग रहा था कि ये टी टेन लगा हुआ है, उन्होंने, मैं कहता हूँ कि किसी को नहीं छोड़ा। तो इसी तरह ही की बैटिंग होनी चाहिए इस तरह की पिचेस में, क्योंकि बाउंड्री छोटी हैं, बैटिंग पिचें हैं, फ्लैट पिच है, बॉल के ऊपर बैट के ऊपर बॉल बहुत ही अच्छे तरीके से आता है। और जिस तरह साउथ Australia ने अपनी ओपनिंग पार्टनरशिप लगाई 175 की, बहुत ही आउटस्टैंडिंग किस्म की पार्टनरशिप थी। और अभी आप मुझे बताएं कि आपको ट्रेविस हेड की बैटिंग क्या कैसा लगा?
दरअसल बिल्कुल शानदार बैट। मैं सुबह अपने अब्बू के साथ मैच देख रहा था तो उन्होंने मुझे कहा कि ये, ये टीम में था, ये था, था कि नहीं टीम में था, तो मैंने कहा नहीं ये टीम में ही था, तो ये अनफिट था। कहते कि जैसे ये टीम में आया है तो वो बिल्कुल ऐसे फील नहीं हो रहा कि ये अनफिट नहीं है, ये तो बिल्कुल बिल्कुल फिट और ऐसे लग रहा है जैसे कि लास्ट मैच के बाद इस मैच में खेलने के लिए आया है। क्या अच्छे तरीके से उन्होंने सेंचुरी की कमबैक पे, तो नो डाउट उन्होंने प्रूव किया कि I am a good batsman, तो वही आज हुआ। तो मुदस्सर, अभी तक जितने World Cup के मैच हुए हैं, मैं आपसे एक, एक चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा। देखिए, जिस तरीके से गेम चलती है ना, पहले दस पंद्रह ओवरों में जो टीम मोमेंटम दूसरी टीम से शिफ्ट कर जाती है ना, एंड पर वही वही टीम जीत रही है। अगर हम कहते हैं ना कि अगर Australia ने पहले बैटिंग की पंद्रह अठारह ओवर में उन्होंने एक सौ पचहत्तर स्कोर, बीस ओवरों में एक सौ तिरासी स्कोर कर दिया, मतलब कि टी ट्वेंटी की तरह उन्होंने इनिंग खेली, एक आउट हुआ। लेटर ऑन आखिरी दस ओवरों में उनकी विकेट्स भी गिरी और वो वहाँ पे फंस भी गए और वहाँ पे बॉलिंग कंटेन करना शुरू कर दी न्यूजीलैंड ने। इसी तरीके से अगर आप मुदस्सर पिछले सत्ताईस अट्ठाईस मैच उठा के देखें ना World Cup के, तो ऐसे ही हो रहा है। जो टीम पहले अच्छा मोमेंटम निकाल लेती है ना, एंड पर वो मैच जीत ही जाती है, चाहे कुछ भी हो जाए। इसके बारे में आपका क्या राय है?
जी, World Cup के जो ओपनिंग जो ओवर्स होती हैं बिल्कुल क्रूशल होती हैं। जिस टीम ने दूसरी टीम को बैक फुट पे लेके तो दूसरी टीम को संभलने में एक टाइम लगता है और मैच में वापस आने के ऊपर भी टाइम लगता है। अभी मैं आपको ना यहाँ पे एक Australia की एक बात बताना चाहूँगा, क्योंकि Australia के जो टॉप ऑर्डर्स हैं, मिचेल मार्श हो गए, उसके अलावा आज ट्रेविस हेड खेले थे, उसके बाद नीचे उनके जॉश इंग्लिस हैं, वो थोड़ी सी यानी कि इनिंग्स को नीचे सहारा देते हैं, मैक्सवेल हैं। इसके अलावा साउथ Australia की टीम में कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे रहा। तो मेरा ऐसा मानना है कि Australia जो है वो अभी भी जो उनका मिडल ऑर्डर है वो इतना यानी कि स्ट्रॉन्ग नहीं है, ना ही उन्होंने अभी इतने रन्स किए हैं। तो Australia के लिए ये अलार्मिंग सिचुएशन ज़रूर है। Australia को चाहिए, क्योंकि आज यहाँ पे इस पिच पे 400 रन हमें दिख रहे थे, 400 से ज़्यादा ही दिख रहे थे, लेकिन वही बात जैसे ही ओपनर्स आउट हुए हैं, नीचे से मिडल ऑर्डर है उन्होंने बॉल्स वगैरह ज़्यादा कंज्यूम किए हैं, ज़्यादा उन्होंने बॉल्स के लिए रन कम किए। नीचे से आके पैट कमिंस ने आके उनको थोड़ा सा हेल्दी एक पार्टनरशिप लगाई है जॉश इंग्लिस के साथ, और जो स्कोर था वो 380 प्लस तक लेके चले गए। तो अभी मुझे Australia के जो मिडल ऑर्डर्स हैं, ख़ासतौर पे स्टीव स्मिथ और लाबुशेन, इनके बारे में बताएं कि ये इनका टीम में वापस फॉर्म में वापस आना टीम के लिए कितना ज़रूरी है।
मुदस्सर देखें, मिडल ऑर्डर Australia का इतना स्ट्रांग नहीं है, ये तो हमने World Cup के स्टार्ट से ही देख लिया था। जब उन्होंने पहले दो मैच खेले वो हारे, फिर पाकिस्तान के अगेंस्ट भी अगर पाकिस्तान ने कैच पकड़े होते ना तो इनके मिडल ऑर्डर में इतनी जान नहीं थी कि वो वहाँ पे इतना स्कोर कर पाते। और उसके बाद इनका अगला मैच नीदरलैंड्स के अगेंस्ट वो कमज़ोर था, वहाँ पे भी ऊपर से डेविड वार्नर ने अच्छा स्कोर किया तो इनकी पार्टनरशिप चल गई। अब अगर किसी भी अच्छी टीम के अगेंस्ट ये खेले हैं, जैसे कि india के अगेंस्ट खेले हैं वहाँ पे एक्सपोज हुए हैं, साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट खेले हैं एक्सपोज हुए हैं, जो कोई अच्छी टीम खेलेगी और इनके ओपनर्स को जल्दी वो आउट करेगी तो Australia की टीम बैकफुट में आ जाएगी। उसके अंदर इतना दमखम नहीं है कि वो उसको बर्दाश्त कर सके, क्योंकि उनके पास consistent form middle order batsman मौजूद ही नहीं है। लबुशेन है तो वो उस तरीके से बिल्डअप नहीं कर पा रहे, स्टीव स्मिथ की फॉर्म ही नहीं है, उनको समझ नहीं आ रहा क्योंकि उनकी अब कमज़ोरी और उनकी वीकनेस पे बॉलिंग हो रही है, अब उनकी स्ट्रेंथ पर बॉलिंग नहीं कोई भी कर रहा। तो Australia की टीम के लिए ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है, क्योंकि अगर तो World Cup में आगे जब मैच नॉकआउट की कंडीशन में आएंगे वहाँ पे कोई भी अच्छी टीम होगी तो इनको वो यहीं पे फंसाएगी। ये बड़ा एक अच्छा पॉइंट है जो हमने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया।
बिल्कुल हबीब, एक बात मैं आपको ग्लेन फिलिप्स की बताऊं, मिडिल ओवर्स में उन्होंने बहुत ही अच्छा आके न्यूजीलैंड को टीम गेम में वापस लेके आए। क्रूशल उन्होंने तीन विकेट्स ली और साथ उन्होंने स्कोर भी रोके रखा। जहाँ पे ट्रेविस हेड और डेविड वार्नर, फर्गूसन और सेंटनर जो भी उनके सामने बोल्ट आ रहे थे, हेनरी आ रहे थे, सबको ही यानी कि छक्के चौके लगा के उनकी उनको वेलकम कर रहे थे। वहाँ पे ग्लेन फिलिप्स की जो बॉलिंग थी उसको थोड़ा सा हाईलाइट कीजिएगा। और दूसरा हम न्यूजीलैंड की जो बैटिंग है उसके ऊपर आएंगे। मैं नहीं था एक्सपेक्ट कर रहा कि न्यूजीलैंड 380 तक चला जाएगा, क्योंकि मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि न्यूजीलैंड सेकेंड इनिंग्स में हमेशा प्रेशर में आ जाता है और मैं ये उम्मीद कर रहा था कि ये 200 250 तक ये टीम ना इन्हें रुक जाएगी। लेकिन जो जडेजा ने सॉरी रविंद्रा ने जो उन्होंने बैटिंग की है और हंड्रेड स्कोर किया है, उसके बारे में भी आपकी राय ज़रूर जानना चाहूँगा।
हाँ जी मुदस्सर, न्यूजीलैंड की अगर बॉलिंग की बात की जाए तो न्यूजीलैंड की बॉलिंग शुरू में बड़े एक्सपोज हुए हैं और फिर फर्गूसन का तीन ओवर करके थोड़ा सा इंजरी का शिकार होना न्यूजीलैंड के लिए एक मुश्किल था, तो उन्होंने उनको वापस इस वजह से नहीं बुलाया क्योंकि आगे World Cup के बहुत ज़्यादा मैचेस पड़े हुए हैं और वहाँ पे उनकी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि उनके पास बैकअप पे उस तरीके से अब फर्गूसन जिस तरीके से बॉलिंग करते हैं तेज़ और विकेट्स ले रहे हैं, और नो डाउट अगर कोई तेज़ फास्ट बॉलर की बात की जाए जो कि इन विकेट्स पे सर्वाइव करके विकेट्स ले रहा है तो वो फर्गूसन ही है। और यहाँ पे उनको अगर बाहर बैठा बैठा भी दिया न्यूजीलैंड ने तो इसमें कोई ऐसे मसले वाली बात नहीं है। लेकिन ये है कि किसी कोई एक आधा दिन होता है, कोई विकेट भी ऐसी होती है कि जहाँ पे आप एक्सपोज हो जाते हैं। मेरे ख्याल से अगर न्यूजीलैंड इस विकेट पे खुद भी पहले बैटिंग करता तो Australia से इतना रन कभी भी चेज़ नहीं थे होने, जो कि हम Australia की बैटिंग लाइन को देख रहे हैं, क्योंकि Australia की बैटिंग लाइन अगर स्टार्ट में प्रेशर में हो होगी ना चेज़ करने में मुदस्सर किसी भी टीम के अगेंस्ट, तो उनसे टारगेट चेज़ नहीं होना। न्यूजीलैंड ने यहाँ पे बहुत बड़ी मिस्टेक ये की कि उन्होंने उनको बैटिंग दे दी कि उन्होंने कहा कि जी नहीं हम चेज़ करेंगे। तो अगर हम ये चीज़ को छोड़ के आगे न्यूजीलैंड की बैटिंग की तरफ आते हैं तो स्टार्ट बड़ा अच्छा मिला, जिस तरीके से न्यूजीलैंड को स्टार्ट मिलना चाहिए था। Australia की टीम वहाँ पे भी अंडर प्रेशर थी क्योंकि बॉलिंग इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं चल रही है Australia की, जो कि Australia की एक डेंजरस बॉलिंग होनी चाहिए, क्योंकि पैट कमिंस शुरू से बॉलिंग नहीं कर रहे हैं और मुझे समझ नहीं आ रही है ये कब करना शुरू करेंगे, क्योंकि पैट कमिंस को शुरू से बॉलिंग करनी चाहिए और हेज़लवुड को वो बाद में लेकर आएँ। लेकिन हेज़लवुड भी अर्ली स्ट्राइक करते हैं तो वो शायद इस वजह से पीछे आ रहे हैं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही जब आप चेस करने जाते हैं इतना बड़ा टोटल, तो जहाँ जहाँ पे आपकी विकेट गिरती हैं तो रिक्वायर्ड रन रेट बढ़ता है और बॉल्स का प्रेशर आपके ऊपर आता है। फिर भी दाद देनी पड़ेगी जिस तरीके से उन्होंने इतने स्कोर को यहाँ तक लेकर गए हैं। तो मुदस्सर, मैं सिर्फ आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि न्यूजीलैंड के मिडल ऑर्डर भी स्ट्रॉन्ग है और ओपनिंग कंडीशन भी उनकी बड़ी अच्छी चल रही है। लोअर मिडल ऑर्डर में आज उन्होंने चैपमैन को बाहर बिठाया और वहाँ पे नीशम को खिलाया। तो क्या देखते हैं, क्योंकि इनके दो बैट्समैन, एक टॉम लेथम और एक ग्लेन फिलिप्स, इतनी अच्छी फॉर्म में दो मैचों से नज़र नहीं आ रहे मुझे, लेकिन लोअर मिडल ऑर्डर अच्छा है, यहाँ पे उनको फंसाया जा सकता है। तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है?
लेथम बिल्कुल उनके एक अच्छे एक बैट्समैन हैं। लेथम स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं। आज भी उन्होंने थोड़ा सा स्पिन को अटैक किया, लेकिन अनफॉर्चुनेट वो रिवर्स स्वीप खेलने के चक्कर में कैच दे बैठे। लेथम को मैं सपोर्ट करूँगा। लेथम एक ऐसे प्लेयर हैं जो किसी भी वक्त एक, एक लंबी इनिंग्स खेलने की सलाहियत रखते हैं। दूसरा, आपने चैपमैन की जगह नीशम की बात की, तो नीशम ने आके अपनी जो कह लें कि सिलेक्शन है उसको उन्होंने साबित भी किया। उन्होंने बहुत अच्छी आउटस्टैंडिंग किस्म की इनिंग खेली और मैच को इतना करीब लेके गए। एक टाइम पे जो स्टार्क की जो फुल टॉस थी, मुझे तो लग रहा था कि ये छक्का होना चाहिए, क्योंकि फुल टॉस के ऊपर हमेशा बैट्समैन को एज मिलता है, वो उसको फ्लिक भी करें थोड़ा सा तो सिर्फ टाइमिंग की बेस पे ही छक्का हो जाता है। लेकिन वहाँ पे उनसे मिस कैलकुलेट हुआ तो बाउंड्री नहीं लग सकी, लेकिन नीशम ने बहुत अच्छी तरह अपनी जो स्पेस थी उसको जस्टिफाई किया है। दूसरा, आप फिलिप्स की बात करें तो फिलिप्स भी उनके मैच विनर हैं, तो फिलिप्स को भी हम साइड पे नहीं रख सकते। हाँ, विल यंग की जगह कह सकते हैं कि अगर वो किसी को ट्राई कर लें, क्योंकि जो लेथम है वो ओपन भी कर सकते हैं इनिंग्स को, तो विल यंग की जगह मैं यही कहूँगा कि उनको लेथम को ओपन करना चाहिए और मिडिल ऑर्डर्स में उनको चैपमैन को लेके आना चाहिए, क्योंकि मिडिल ऑर्डर्स में पावर हिटर्स में चैपमैन बहुत ही अच्छी एक हिटिंग करते हैं।
मुदस्सर, लेकिन टॉम लेथम उस तरीके से तेज़ नहीं खेलते हैं, क्योंकि स्टार्ट के अगर पावर प्ले में दस ओवर होते हैं तो वहाँ पे आपको तेज़ खेलने वाला बैट्समैन तो वहाँ पे ज़रूरत पड़ती है, तो लेथम उतनी तेज़ इनिंग नहीं खेल पाएंगे। तो मेरे ख्याल से एक मिडल ऑर्डर में वहाँ पे बंदा ठीक है, लेकिन यह है कि अगर अगले मैचेस देखे जाएँ तो अगर जैसे इंडिया के अगेंस्ट थे तो अगर कहीं पे भी विकेट गिरती है तो लेथम की बारी जल्दी भी आ सकती है, तो इस वजह से उनका कंसिस्टेंट होकर खेलना वहाँ पे बहुत ज़रूरी है अगर न्यूजीलैंड की टीम ने अगले मैचेस जीतने हैं तो, अदरवाइज़ उनके लिए ये ये जगह पे प्रॉब्लम हो सकती है।
देखिए, लेथम जो हैं वो इनिंग्स को बिल्ड करते हैं, जो कॉनवे हैं वो बिल्कुल अटैक करते हैं, तो मेरे ख्याल में ओपन ट्राई किया जा सकता है। बाकी ये न्यूजीलैंड की जो मैनेजमेंट है उनका डिसीजन होगा, क्योंकि अगले मैचेस में केन विलियमसन है, वो भी जो टफ मैचेस होंगे वो उसके लिए भी दस्तयाब होंगे, तो केन विलियमसन की जगह जगह बनानी पड़ेगी। तो आज मुझे थोड़ा सा बताएं कि जो एडम ज़ैम्पा हैं उनके बारे में बताएं, हाईएस्ट विकेट टेकर हैं, तो इस तरह की पिचेस में बहुत ही अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, वो रन्स भी उनको पड़ रहे हैं, ऑब्वियसली रन्स तो पड़ेंगे ही, क्योंकि इतना जब हाई स्कोरिंग मैच होगा तो टीमें उसको रन्स भी करेंगे, लेकिन वो क्रूशियल विकेट्स वो ले रहे हैं मिडल में आके। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी उन्होंने मिडल्स में आके इफ्तिखार चाचू को भी आउट किया था, रिजवान को भी आउट किया था, वो जो कि टर्निंग पॉइंट साबित हुआ था। ज़ाम्पा के बारे में बताएं, क्योंकि बाकी जो मैंने जितने भी स्पिनर्स देखे हैं कुलदीप यादव के अलावा एडम ज़ाम्पा जो है वो बहुत ही लाइन लेंथ पे बॉल कर रहे हैं और हाईएस्ट विकेट टेकर भी हो गए हैं।
जी मुदस्सर, अगर आप उनकी बॉलिंग देखें तो कोई इतनी ख़ास उनकी टर्न उनको मिल नहीं रही है, तो सिर्फ़ और सिर्फ एक चीज़ वो कर रहे हैं, गेंद थोड़ा स्लो कर रहे हैं, लेकिन ये कि विकेट टू विकेट बॉलिंग कर रहे हैं। कल अगर हमने महाराज को देखा है और शमसी को देखा है तो उनका भी ए, एक ही जगह रही है जहाँ पे वो विकेट ले रहे हैं, विकेट टू विकेट बॉल और थोड़ा सा तेज़ गेंद नहीं करना, मतलब कि 79 के पी एच और 78 के पी एच और 80 के पी एच और 81 82, ये रेंज है बॉलिंग की, 75 टू 82 एंड विकेट टू विकेट बॉल, थोड़ा सा स्पिन और फंसा फंस के गेंद आता है, जिस तरीके से आप वहाँ पे गेंद करते हो। तो ये इंडियन में जब आप आईपीएल खेलते हैं या इंडिया में सीरीज़ खेलते हैं तो वहाँ वहाँ से खेलने का आपको एक्सपीरियंस मिलता है। पाकिस्तान के स्पिनर्स एक तो फॉर्म में नहीं है, दूसरा उनको यहाँ पे बॉलिंग करने का एक्सपीरियंस नहीं है, तीसरा वो भी यंग है, जिसमें सिर्फ सिर्फ और सिर्फ शादाब थोड़े से एक्सपीरियंस है, बाकी को इतना एक्सपीरियंस नहीं है। तो ज़ैम्पा अपने उस एक्सपीरियंस को यूज़ कर रहे हैं और उनको पता है कि विकेट यहाँ पे अगर शुरू में नहीं मिलेगी तो मैं बहुत एक्सपेंसिव हो जाऊँगा। तो कहीं ना कहीं वो उनके माइंडसेट में ये है कि अगर मैं डिफेंसिव होकर खेलूँगा तो मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा, अगर मैं थोड़ा सा अटैक करके विकेट टू विकेट बॉल करूँगा तो बैट्समैन भी फंसेगा, थोड़े बहुत रन पड़ेंगे लेकिन विकेट मिल जाएगी। तो इस वजह से वो कामयाब है।
ज़ाम्पा कामयाब हुए हैं, Australia कामयाब हुआ है इतना थ्रिलर मैच में। और उम्मीद करते हैं कि इसी तरह के मैचेस हमें World Cup में नेक्स्ट देखने को मिलेंगे। और अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then good bye.